दोस्तों, हमारी फॉर्मल एजुकेशन हमें यही सिखाती है, पहले बचपन में स्कूल में अच्छे से पढ़ाई करो ताकि आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल सके और फिर उस कॉलेज से अच्छी डिग्री लेने के बाद आपको एक अच्छी और सिक्योर जॉब मिल सके। और इसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे इतने एजुकेटेड होने के बावजूद भी हमारी फाइनेंशियल नॉलेज बिल्कुल ज़ीरो होती है और फाइनेंशियल नॉलेज ना होने के कारण लोग पैसों के बारे में बात करते ही नहीं है और फाइनेंशियल नॉलेज ना होने के कारण ही लोग सालों तक अपनी नाइन टू फाइव जॉब में फंसे रहते हैं और फाइनेंशियल फ्रीडम तो उनके लिए सिर्फ एक सपना बनकर रह जाता है। और यही कारण है कि इंडिया में मेजोरिटी लोग मिडिल क्लास बनकर ही रह जाते हैं और जब उनकी उम्र हो जाती है तो उनके पास अपने बच्चों पर डिपेंड होने के अलावा और कोई ऑप्शन होता ही नहीं है और यहीं से फैमिली प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं। और स्कूल और कॉलेज में आपसे कोई stock market और इन्वेस्टिंग की बात करेगा ही नहीं, जिस कारण लोगों को या तो इन्वेस्टिंग के बारे में पता ही नहीं होता है और अगर पता भी होता है तो उन्हें इन्वेस्टिंग बहुत रिस्की लगती है। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इंडिया जैसी कंट्री में सिर्फ तीन से चार परसेंट लोग ही stock market में इन्वेस्ट करते हैं, जबकि अमेरिका जैसी कंट्री में फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा लोग stock market में इन्वेस्ट करते हैं, जिससे साफ पता चलता है कि इंडिया में मेजोरिटी लोग फाइनेंशियली लिटरेट नहीं है। और इस बात से मैं पूरी तरह अग्री करता हूँ कि हर किसी के लिए बिजनेस करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप stock market के थ्रू सक्सेसफुल बिजनेसेस में इन्वेस्ट करके अपने लिए वेल्थ ज़रूर क्रिएट कर सकते हो और इसके लिए आपको कोई एक्टिवली काम नहीं करना पड़ता। और अगर आप ऐसी थिंकिंग रखते हो कि मुझे तो stock market की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है या फिर जब मुझे अच्छी खासी नॉलेज होगी तभी मैं इन्वेस्ट करना स्टार्ट करूंगा, तो ऐसा करके आप किसी और को नहीं बल्कि अपने आप को धोखा दे रहे हो। क्योंकि अगर आप एक stock market बिगिनर हो तो भले ही आपके लिए डायरेक्टली stocks में इन्वेस्ट करना रिस्की हो सकता है, लेकिन आप Mutual funds के थ्रू इनडायरेक्टली stocks में इन्वेस्ट कर सकते हो। और आप किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो वो मैंने अपनी इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो stock market से वेल्थ क्रिएट करने के लिए आपको कोई एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो है आपकी कंसिस्टेंसी और पेशेंस। क्योंकि अगर आपको stock market से अमीर बनना है तो इसके लिए आपको हाई रिटर्न्स की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक डिसेंट रिटर्न ही काफ़ी है आपको अमीर बनाने के लिए। क्योंकि अगर stock market में सबसे इंपॉर्टेंट कुछ है तो वो है power of compounding. क्योंकि stock market से मल्टी बैगर रिटर्न्स कमाना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है, लेकिन power of compounding हर किसी के लिए इक्वली काम करती है। और दुनिया में जितने भी अमीर लोग हैं वो इस power of compounding को बहुत अच्छे से समझते हैं। वॉरेन बफे, जिन्हें कि फादर ऑफ इन्वेस्टिंग भी कहते हैं, उनका अब तक का stock market का एवरेज रिटर्न 22% का रहा है। और इवन ऐसे बहुत से इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने stock market से वॉरेन बफे से भी कई गुना अच्छा रिटर्न कमाया है, लेकिन फिर भी नेटवर्थ के मामले में कोई भी वॉरेन बफे को बीट नहीं कर पाया है। ऐसा इसलिए क्योंकि वॉरेन बफे ने अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी सिर्फ 11 साल की एज से स्टार्ट कर दी थी। तो भले ही वॉरेन बफे का रिटर्न एवरेज हो, लेकिन वो बहुत ही लंबे टाइम से इन्वेस्टेड हैं, इसलिए compounding उनके इन्वेस्टमेंट्स के लिए एकदम मैजिक की तरह काम करती है। इसलिए compounding के पावर को देखने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को जल्दी स्टार्ट करो, क्योंकि compounding के मैजिक को देखने के लिए आपको कई सालों तक वेट करना पड़ता है। इसलिए जितनी जल्दी आप इन्वेस्टिंग स्टार्ट करोगे, फ्यूचर में उतनी जल्दी आप compounding को एंजॉय कर पाओगे।
लेट्स से हम तीन फ्रेंड्स का एग्जांपल लेते हैं, जिनका नाम है वरुण, रॉकी एंड बंटी। इन तीनों ने सेम टाइम पर एक ही कॉलेज से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की और 22 की एज में ही इन तीनों की एक बहुत ही अच्छी कंपनी में जॉब लग जाती है और ये तीनों समझते हैं कि इन्वेस्टिंग करना इनके लिए बहुत ज़रूरी है। तो हम इन तीनों के एग्जाम्पल से अलग अलग केस सिनेरियोस को डिस्कस करते हैं। हम मान लेते हैं कि वरुण अपनी इन्वेस्टिंग को लेकर काफ़ी सीरियस है, इसलिए वो अपनी 22 की एज में जॉब लगते ही किसी पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में दस हज़ार रुपये पर मंथ की एसआईपी करता है और वो इस बात में भी बिलीव करता है कि अपनी जवानी को एंजॉय करना भी ज़रूरी है। इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो अपनी 32 की एज तक यानी कि 10 सालों तक इन्वेस्टिंग करेगा। उसके बाद वो अपनी इन्वेस्टिंग को बंद करके अपनी लाइफ को एंजॉय करेगा। और वहीं दूसरी तरफ रॉकी है जो कि 10 सालों तक अपनी लाइफ को एंजॉय करता है और वो अपनी इन्वेस्टिंग 32 की एज में स्टार्ट करता है और वो ये डिसाइड करता है कि जब तक वो रिटायर नहीं हो जाता तब तक वो अपनी इन्वेस्टिंग को स्टॉप नहीं करेगा और वो अपनी रिटायरमेंट एज तक दस हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करता है। और बंटी इन दोनों से ज़्यादा स्मार्ट है, इसलिए वो जॉब लगने के बाद पहले बीस सालों तक फुल एंजॉय करता है और वो अपनी इन्वेस्टिंग को फोर्टीज़ की एज में स्टार्ट करता है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि बंटी उन दोनों से ज़्यादा स्मार्ट है, इसलिए दस हज़ार की बजाय वो बीस हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करता है अपनी रिटायरमेंट एज तक। और हम मान लेते हैं कि इन तीनों को अपनी इन्वेस्टमेंट से 15 परसेंट सी ए जी आर का रिटर्न मिलता है। अगर ये लोग अपनी सिक्सटीज़ की एज में रिटायर होते हैं तो इन तीनों का इन्वेस्टेड अमाउंट कुछ इस तरीके से होगा। अब क्योंकि वरुण ने सिर्फ 10 सालों तक इन्वेस्ट किया था तो इस हिसाब से उसका टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ 12 लाख रुपए। वहीं रॉकी ने अपना इन्वेस्टमेंट 32 की एज में स्टार्ट किया था और वो अपनी रिटायरमेंट एज यानी सिक्सटीज़ की एज तक इन्वेस्ट करता है, तो इस हिसाब से उसका टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ 33.6 लैक्स। फिर आती है बंटी की बारी, जिसने अपनी फोर्टीज़ की एज में इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया था अपनी सिक्सटीज़ की एज तक। तो कैलकुलेशंस के हिसाब से बंटी का टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ 48 लैक्स। तो अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि जब ये तीनों अपनी सिक्सटीज़ के एज में रिटायर होंगे तो किसके पास कितना अमाउंट होगा? अब क्योंकि बंटी का इन्वेस्टमेंट सबसे ज़्यादा है यानी कि 48 लाख रुपीस, तो आपके हिसाब से ये अमाउंट ग्रो होकर कितना हो चुका होगा? तो अगर हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर देते हैं तो बंटी का अमाउंट ग्रो होकर 1.3 करोड़ हो चुका होगा। अब क्योंकि हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर चुके हैं तो मेरे ख्याल से ये अमाउंट आपकी रिटायरमेंट एज के लिए बुरा नहीं है। अब रॉकी का इन्वेस्टमेंट अमाउंट था 33.6 लाख रुपीज़, तो अगर हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर देते हैं तो रॉकी का इन्वेस्टमेंट ग्रो होकर 1.5 करोड़ हो चुका होगा, जो कि बंटी के अमाउंट से बहुत अच्छा है, क्योंकि रॉकी ने बंटी के कंपैरिजन में बहुत कम अमाउंट इन्वेस्ट किया था। अब बारी आती है वरुण की, जिसने कि सिर्फ 10 सालों तक इन्वेस्ट किया था और उसका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट था 12 लाख रुपए। तो आपके हिसाब से वरुण का अमाउंट ग्रो होकर कितना हो चुका होगा? तो अगर आप ये सोच रहे हो कि वरुण का इन्वेस्टमेंट अमाउंट तो रॉकी और बंटी से बहुत कम है, इसलिए उसका इन्वेस्टेड अमाउंट इतना ग्रो नहीं हुआ होगा, तो मैं आपको बता दूं कि सिक्सटीज़ की एज में इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद वरुण के पास जो अमाउंट होगा वो है 2.23 करोड़।
और ये अमाउंट रॉकी और बंटी के अमाउंट से बहुत अच्छा है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि उसने इस वेल्थ को क्रिएट करने के लिए उन दोनों के कंपैरिजन में बहुत ही कम अमाउंट इन्वेस्ट किया और बहुत ही कम टाइम तक इन्वेस्ट किया। तो इस एग्जाम्पल से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ज़्यादा अमीर बनने के लिए आपको बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ छोटा छोटा अमाउंट भी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो तो power of compounding से आप डेफिनेटली अमीर बन जाओगे। फ्यूचर में आपके रिटर्न्स कैसे होंगे इस बात की तो कोई गारंटी नहीं होती, लेकिन इस बात की गारंटी है कि compounding आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए काम करेगी, फिर आपका इन्वेस्टेड अमाउंट चाहे कम हो या फिर ज़्यादा। और आज के टाइम पे आप एकदम छोटे अमाउंट से भी इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर सकते हो, जैसे सौ रुपये या पाँच सौ रुपये पर मंथ। अगर आप भी किसी अच्छे ब्रोकर के थ्रू इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप GROWW APP के थ्रू अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी स्टार्ट करो, क्योंकि इसमें ना तो आपको कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज देना है और ना ही एनुअल मेंटेनेंस चार्ज। और बिगिनर्स के लिए काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है क्योंकि आपको इसमें कोई हिडन चार्ज नहीं देना पड़ता। मैं कोई GROWW APP का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बल्कि ये मैं आपको अपने खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी इस ऐप को पिछले दो साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आप भी GROWW APP के थ्रू अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन या फिर पिन कमेंट में दिए हुए लिंक से अपना free demat account open कर सकते हो। अगर आप डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में दिए हुए लिंक से साइन अप करते हो तो आपको सौ रुपये का इंस्टेंट बोनस भी मिलेगा। तो आपको जल्दी से जल्दी अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी स्टार्ट करनी चाहिए। दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करो और मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस और देखने के लिए। Thanks for watching this video and bye.